आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, our question is what do the chloroplast contain. अगर हम बात करें क्लोरोप्लास्ट की तो ये आपकी एक पर्टिकुलर सेल ऑर्गेनली होती है जो कि हमें किसमें देखने को मिलती है, प्लांट्स के अंदर देखने को मिलती है। जो ये सेल ऑर्गेनली होती है ये आपकी एक डबल मेम्ब्रेन सेल ऑर्गेनली होती है, डबल मेम्ब्रेन सेल ऑर्गेनली होती है जिसके अंदर हमें क्या देखने को मिलता है, डीएनए भी देखने को मिलता है। और इसीलिए इस सेल ऑर्गेनली को हम क्या बोलते हैं, सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनली के नाम से भी जानते हैं। तो जो सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनली होती है वो ऑर्गेनली कैसी होती है, क्योंकि इसके अंदर डीएनए प्रेजेंट होता है। अब अगर हम बात करें आपकी जो ये क्लोरोप्लास्ट डबल मेम्ब्रेन ऑर्गेनली है, इसके अंदर आपका क्या प्रेजेंट होता है, एक पिगमेंट प्रेजेंट होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, क्लोरोफिल बोलते हैं। अब ये जो क्लोरोफिल पिगमेंट है इसमें एक स्पेसिफिक फंक्शन हमें देखने को मिलता है कि ये पिगमेंट आपका रिस्पॉन्सिबल होता है एक लाइफ प्रोसेस के लिए जिसको हम बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। और यही आपकी वो प्रोसेस है जिसकी वजह से प्लांट्स आपके फूड सिंथेसाइज कर सकते हैं। अब जो क्लोरोप्लास्ट है उनके अंदर क्लोरोफिल होता है और वो आपके क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। यही आपका इनका स्पेसिफिक फंक्शन होता है जो कि क्लोरोप्लास्ट को कैरी आउट करवाना होता है। अब जैसे मैंने आपको बताया कि इनके अंदर एक डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होता है जो कि आपके जो आउटर मेम्ब्रेन है ये डबल होती है, पर इसके अंदर हमें एक थर्ड मेम्ब्रेन भी देखने को मिलती है जिसको हम बोलते हैं थाइलाकोइड मेम्ब्रेन। थाइलाकोइड मेम्ब्रेन। अब ये जो थाइलाकोइड मेम्ब्रेन होती है ये क्या होती है, ये लॉन्ग फोल्ड्स होते हैं, लॉन्ग फोल्ड्स होते हैं जिसके अंदर क्या होते हैं, ये ऑर्गेनली के अंदर होते हैं। अब इनके अंदर आपके जो फोटोसिंथेसिस है वो पूरी प्रोसेस होती है जो कि डिटेल में होती है। जैसे कि इसके अंदर बहुत सारे फेजेस होते हैं और वो आपके क्या करते हैं, हेल्प करते हैं फूड सिंथेसिस के लिए, फूड सिंथेसिस के लिए। So this is all about chloroplast and what does it contains. With this, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।